Hello friends, welcome you all in Jarvis campus. आज हम यहाँ पे बात करने वाले कि ये जो प्रॉपर और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन पढ़ा, राइट, पता चल गया कैसे क्या होता है। पर ये Mixed Fraction क्या है? Mixed Fraction यानी कि जिसमें फ्रैक्शन भी होगा और कोई होल नंबर भी होगा, राइट। तो ऐसे कैसे हो सकता है? तो चेक करते हैं, यहाँ पे उसका एग्जांपल ले लेते। Two and half, two and half बोला हूं मैं यहाँ पे। टू एंड हाफ यानी कि टू होल टू है एंड हाफ यानी कि one upon two, two and half यानी कि टू एंड हाफ, दो पूरा और एक आधा, ऐसा यहाँ पे बोलना है, राइट। यानी कि यहाँ पे आप देखो तो तीन सर्कल दिख रहे हैं, तीन सर्कल में से यहाँ पे देखो तो दो सर्कल प्रॉपर फील्ड है और एक सर्कल हाफ फील्ड है, राइट। यानी कि इसका जो फ्रैक्शन दिखाना हो तो टू फुल लिख दिया और ये हाफ था तो हाफ यहाँ पे कर दिया, यानी कि टू प्लस हाफ यानी कि टू एंड हाफ, राइट। ये जो फ्रैक्शन बना इसको ही हम बोलते हैं Mixed Fraction. अभी ये जो Mixed Fraction है, मैं क्या बोल रहा हूँ, ये जो Mixed Fraction है इसको अगर हमें प्रॉपर फ्रैक्शन के अंदर, प्रॉपर फ्रैक्शन के अंदर कन्वर्जेशन करना है तो क्या कर सकते? जरूरी नहीं कि प्रॉपर फ्रैक्शन ही आना चाहिए, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन भी बन सकता है। यस, राइट। कैसे करेंगे यहाँ पे ये देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमारा जो डिनोमिनेटर है, ये जो डिनोमिनेटर है इसको मल्टीप्लाई करेंगे होल नंबर के साथ, यानी कि डिनोमिनेटर क्या था टू, होल नंबर क्या था टू, टू टू जा फोर, इसमें ऐड करेंगे न्यूमरेटर को यानी कि four plus one five divided by जो डिनोमिनेटर था तो वो तो एज it is ही रहेगा, यानी कि डिवाइडेड बाय टू आ गया। यानी कि यहाँ पे फाइव बाई टू को ही एज अ मिक्स फ्रैक्शन हमें लिखना हो तो टू एंड हाफ बनता है, पता चल गया। क्या ये सही में बनेगा? चेक करते कि अभी हमने क्या किया, Mixed Fraction से इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया। सर प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं होगा, देखो यहाँ पे ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, फाइव बाई टू है, फाइव यानी कि न्यूमरेटर ग्रेटर देन डिनोमिनेटर है, यानी कि ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हुआ। चेक करते हैं अगर प्रॉपर फ्रैक्शन आएगा कि भी नहीं आएगा, राइट। यहाँ पे अभी ये फाइव बाई टू आ गया, राइट। ये जो फाइव बाई टू है इसी को ही मेरे को क्या करना है, अगेन Mixed Fraction में लेके जाना है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, तो यहाँ पे दो यहाँ पे मेथड है हमारे पास, जैसे कि यहाँ पे फाइव डिवाइडेड बाई टू है, फाइव डिवाइडेड बाई टू है तो इसको डायरेक्ट फाइव से डिवाइड कर दो, यानी कि फाइव डिवाइडेड बाई टू कुछ इस तरह से लिख देंगे। अभी चेक करो, डिवीजन अप्लाई करना है तो टू टू ज़ा फोर हो जाएगा, फाइव माइनस फोर वन हो जाएगा, यानी कि रिमाइंडर वन आया, हमारा क्वेश्चन भी टू आया और ये जो डिवीजर था वो भी टू आया। अभी यहाँ पे देखो तो मेरे को मिक्स फ्रैक्शन लिखना है तो उसका मिक्स फ्रैक्शन यानी कि जो होल नंबर है उसकी जगह पे क्या आएगा, हमारा जो भी क्वेश्चन होगा वो। फिर हमारा यहाँ पे डिनोमिनेटर क्या बनेगा? तो कि जो डिवाइजर है वो ही डिनोमिनेटर आएगा और रिमाइंडर जो है वो कहाँ जाएगा? तो कि रिमाइंडर न्यूमरेटर में जाएगा। यानी कि डिवाइडर यानी कि quotient remainder divided by divider, यानी कि ये जो यहाँ पे फॉर्मूला है इसके अंदर कोई भी आपका डिवीजन किया हुआ सम होगा उसका यहाँ पे Mixed Fraction कन्वर्ट करना हो तो इस तरह से कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे टू वन एंड हाफ बन जाएगा। अभी यहाँ पे देखो तो ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन ही मिला, कोई एक और यहाँ पे Mixed Fraction लेते हैं और यहाँ पे उसका प्रॉपर या इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्जेशन करते हैं, जैसे कि थ्री वन फोर्थ, क्या बोल रहा हूँ, three one fourth, three one fourth है, इसका यहाँ पे मैं कन्वर्जेशन किसमें कर रहा हूँ, प्रॉपर या इम्प्रॉपर जो भी फ्रैक्शन में मिलेगा, हमें सिंपल वाला फ्रैक्शन में कन्वर्जेशन करना है, तो थ्री वन फोर्थ है, यानी कि denominator multiply by whole number करेंगे, थ्री वन फोर्थ है यानी कि फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व बनेगा, ऐड करेंगे न्यूमरेटर से यानी कि वन ऐड कर देंगे यानी कि थर्टीन, और डिनोमिनेटर जो था वो तो एज it is रहेगा यानी कि थर्टीन अपन फोर मिल गया। यानी कि यहाँ पे देखो तो ये भी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हो रहा है, प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं मिलेगा यहाँ पे, राइट। यानी कि कभी भी Mixed Fraction में से फ्रैक्शन के अंदर, सिंपल फ्रैक्शन के अंदर कन्वर्जेशन कर रहे हो तो आपको हर बार इम्प्रॉपर फ्रैक्शन ही मिलेगा, प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं मिलेगा, राइट। यानी कि यहाँ पे हमने क्या किया, एक दूसरा टाइप भी सीख लिया कि जिसमें इम्प्रॉपर फ्रैक्शन से Mixed Fraction में कन्वर्जेशन करना हो तो कैसे करेंगे पता चल गया, राइट। तो यहाँ पे अभी आप लोगों ने proper fraction, improper fraction and Mixed Fraction तीनों के बारे में परफेक्टली जो भी सीखना था वो सीख लिया है, राइट। Thank you.